कोरोना के कहे जाने वाले सबसे संक्रामक variant omicron के मामले भारत में लगातार बढ़ रहे हैं। इसे देखते हुए देश में कोरोना की तीसरी लहर की भी संभावनाएं जताई जाने लगी है। इस वेरिएंट का सबसे पहला मामला दक्षिण अफ्रीका में देखा गया, जिसके बाद से अब तक omicron लगभग सौ देशों में फैल चुका है। इसके आने के बाद ज्यादातर यूरोपियन देशों में कोरोना के मामलों में अचानक बढ़ोतरी देखी गई और इनमें से ज्यादातर मामले omicron के ही निकले हैं। अगर भारत की मौजूदा स्थिति की बात करें तो यहाँ अब तक omicron के दो सौ अस्सी केस दर्ज किए जा चुके हैं और लगातार इसकी संख्या बढ़ती जा रही है। इसकी संक्रामकता को देखते हुए केंद्र से लेकर राज्य सरकार तक अलर्ट मोड पर आ गए हैं। केंद्र ने राज्य सरकारों को आगाह करते हुए कहा है कि डेल्टा की तुलना में omicron लगभग तीन गुना ज्यादा तेजी से फैलता है। आलम यह है कि कुछ राज्यों में नए साल के जश्न से पहले सख्ती लगानी भी शुरू कर दी गई है। वहीं omicron के मद्देनजर हेल्थ एक्सपर्ट्स देश में तीसरी लहर आने की संभावना जता रहे हैं। इस बाबत जहां स्वास्थ्य मंत्रालय में बैठकों का दौर जारी है, वहीं आज यानी गुरुवार को प्रधानमंत्री मोदी ने देश में कोरोना की स्थिति को लेकर अधिकारियों की बैठक बुलाई है। इसके अलावा आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी बैठक की। उम्मीद जताई जा रही है कि दिल्ली के लिए वे नए दिशा निर्देश जारी करेंगे। इस बीच omicron variant से संक्रमित होने वाले मरीजों की कुल संख्या अब देश में दो सौ अस्सी हो गई है। इनमें महाराष्ट्र में सबसे अधिक पैंसठ, दिल्ली में संतानवे, तमिलनाडु में चौंतीस, तेलंगाना में चौबीस, राजस्थान में बाईस, कर्नाटक में उन्नीस के साथ ही हरियाणा में पहला केस सामने आया है। वहीं गुजरात में बुधवार को omicron के नौ मामले सामने आए हैं। गुजरात में कुल तेईस केस दर्ज किए जा चुके हैं। केरल में चौबीस, उत्तर प्रदेश में दो मामले हैं, आंध्र प्रदेश में दो मामले, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड और चंडीगढ़ में एक एक मामले दर्ज किए जा चुके हैं। वहीं देखा जाए तो पिछले काफी समय से देश में नए कोरोना वायरस के कुल मामले दस हजार के नीचे ही बने हुए हैं और साथ ही सक्रिय मामले भी दिन पर दिन घट रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक एक दिन में सात हजार चार सौ पंचानवे लोग कोरोना से संक्रमित पाए गए हैं। इसी के साथ भारत में कोरोना के कुल मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ सैतालीस लाख पैंसठ हजार नौ सौ छिहत्तर हो गई है, जबकि सक्रिय मामलों में हल्की बढ़ोतरी हुई है और ये अब अठहत्तर हजार दो सौ इक्यानवे हो गए हैं। बीते दिन चार सौ चौंतीस लोगों की कोरोना वायरस से मौत हुई थी। इसी के साथ मरने वालों की संख्या बढ़कर चार लाख अठहत्तर हजार सात सौ उनसठ हो गई है। इसके अलावा राष्ट्रीय कोरोना रिकवरी दर अंठानवे दशमलव चार शून्य प्रतिशत दर्ज की गई है। कोरोना के नए variant omicron के बढ़ते मामलों के बीच लॉकडाउन की चर्चा भी जोरों शोरों से अब होने लगी है।
Subscribe करें Paryavaran Post.